नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेले जाने वाला है South Africa women versus England women के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 30 नवंबर को खेले जाने वाला है, नौ बजकर तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा super sport park Centurion South Africa के होम ग्राउंड पे। तो दोस्तों आज के मैच की हमारी फाइनल फैंटेसी टीम का क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए, कौन सी खिलाड़ी को दोस्तों हम कैप्टनसी में ट्राई करके चलें, कौन सी खिलाड़ी दोस्तों हमारी टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगी, कितने ट्रंप कार्ड खिलाड़ी दोस्तों हमें इंग्लैंड वुमेन की तरफ से देखने को मिल सकते हैं और कितने ट्रंप प्लेयर दोस्तों हमें साउथ अफ्रीका वुमेन की तरफ से देखने को मिलेंगे। सेकंड टी ट्वेंटी मैच में ओनली दोस्तों दो ही खिलाड़ी हमारे ड्रीम टीम से बाहर थे, जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे टीम प्रोवाइड की थी उसमें दोस्तों रिजल्ट हमारा काफी बढ़िया देखने को मिला था। और कुछ इसी प्रकार से हम तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला कवर करने वाले हैं। जानेंगे दोस्तों इस मैच में कौन सी खिलाड़ी हमारी यूनिक ग्रैंड लीग टीम की वॉइस कैप्टन प्लस में कैप्टनसी में देखने को मिल सकती है, दोनों टीमों से दोस्तों कितने ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हमें देखने को मिलेंगे, पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखते चलना और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। नीचे दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले पिच के बारे में कि सुपर स्पोर्ट पार्क सेंचुरियन की जो पिच है वो कैसी है, बैटिंग पिच है या फिर दोस्तों यहां पर बॉलर्स काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करती हुई नजर आएगी। तो पिच दोस्तों आपको बैलेंस्ड पिच देखने को मिल जाएगी और यहां पर कहीं ना कहीं दोस्तों पेस बॉलर आपको थोड़ा सा बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ सकते हैं। टोटल इस ग्राउंड पे दोस्तों एक ही वुमेन्स टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था और इस मैच में जो टीम पहले बैटिंग करके गई थी उसी टीम ने दोस्तों वो मुकाबला विन किया था। एवरेज स्कोर 160 से 180 के करीब देखने को मिल सकता है। सबसे ज्यादा स्कोर दोस्तों यहां पर एक रन का देखने को मिला था और सबसे कम स्कोर दोस्तों 124 रन का। 124 रन पे टीम दोस्तों यहां पर 8 विकेट गंवा गई थी। उसके साथ स्कोरिंग पैटर्न 150 से नीचे 0, 150 170 के बीच में एक बार स्कोर यहां पर देखने को मिला है। टोटल दोस्तों एक ही वुमेन्स टी ट्वेंटी मुकाबला अभी तक इस ग्राउंड पे खेला गया है। बाकी दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। और टेलीग्राम चैनल पे आपको फाइनल फैंटेसी टीम का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। बात करेंगे दोस्तों यहां पर रिसेंट वाले मैच के अकॉर्डिंग, तो रिसेंट में यहां पर एक ही वुमेन्स टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था 2019 में। इस मैच में साउथ अफ्रीका वुमेन की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक रन का टारगेट किया था और श्रीलंका वुमेन की टीम दोस्तों यहां पर बैटिंग करते हुए बाद में यहां पर एक रन पे आठ विकेट गवा गई थी और इस मैच में दोस्तों 11 विकेट पेस बॉलर ने निकाली थी और स्पिनर्स ने दोस्तों यहां पर कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं किया। यानी कि आज के मैच में भी दोस्तों आपको पेसर्स गेम में देखने को मिल सकते हैं और सीवीसी कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग दोस्तों आप ट्राई करके चल सकते हो पेस बॉलर को। उसके साथ दोस्तों हेड टू हेड के बारे में बात करें तो हेड टू हेड के लास्ट के जो 26 मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें दोस्तों 22 मुकाबले इंग्लैंड वुमेन की टीम ने विन करके रखे हैं। ओनली चार ही मुकाबले दोस्तों अभी तक हेड टू हेड में विन कर पाई है साउथ अफ्रीका वुमेन की टीम। और रिसेंट में दोस्तों दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले इंग्लैंड वुमेन की टीम विन करके आ रही है। सीरीज भी दोस्तों अपने नाम कर चुकी है, लेकिन यहां से जो तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला है इसमें अगर साउथ अफ्रीका वुमेन की टीम कमबैक करती है तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस टीम से आपको कैप्टन वॉइस कैप्टन देखने को मिल सकते हैं। तो जीएल टीम का जो हमारा कॉम्बिनेशन होगा उसमें दोस्तों साउथ अफ्रीका वुमेन की तरफ से आपको कैप्टन वॉइस कैप्टन एक टीम में ट्राई करके चलना है। तो चलिए दोस्तों साउथ अफ्रीका वुमेन की फाइनल प्लेइंग इलेवन के हिसाब से बात कर लेते हैं। ओपनिंग बैट्समैन ताजमीन बिट्स, उसके साथ लोरा वोलवार्ड, फिर दोस्तों यहां पर आपको फाए, फिर आपको यहां से अनेरी डाक्सन, फिर दोस्तों ट्रायोन देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहां से क्लर्क जफ्ता जो कि विकेट कीपर ऑप्शन है ड्रॉप ही करके चलेंगे, मारी मलाबा और उसके साथ दोस्तों हलोबी। ये आपको फाइनल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है साउथ अफ्रीका वुमेन की टीम की तरफ से। बाकी दोस्तों इनके फाइनली स्टार्टिंग और डेथ में जो खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगी कि किस खिलाड़ी को सबसे ज्यादा विकेट मिल सकती है, तो यहां से दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से आपको स्टार्टिंग के ओवर मारी की तरफ से देखने को मिल सकते हैं नंबर एक और नंबर पांच का ओवर। उसके साथ दोस्तों हलूबी नंबर दो और नंबर चार का ओवर करवाएगी, क्लर्क दोस्तों नंबर तीन का ओवर करवाने वाली है और यहां से ट्रायोन दोस्तों नंबर सिक्स का ओवर करवाएगी। डेथ में दोस्तों फिर से मारी की तरफ से सोलहवां और बीसवां ओवर देखने को मिल जाएगा। मलाबा दोस्तों अठारहवां ओवर करवाएगी और क्लर्क यहां से उन्नीसवां ओवर करवाएगी। ट्रायोन दोस्तों सत्रहवां ओवर लेके आएगी। ये टोटल चार बॉलर हैं जो कि डेथ में बॉलिंग करवाने वाली है। ऊपर की आपको चार बॉलर देखने को मिलेंगी जो कि दोस्तों स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएगी। इसी के साथ इनके फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से बात कर लेते हैं। साउथ अफ्रीका के final player performance opening batsman यहां से लोरा वोलवार्ड जिसका सिलेक्शन 89% है और रिसेंट में 25 रन, फिर 22 रन, फिर 48, 18, तिरसठ रन नाबाद है। हेड टू हेड में दोस्तों उनतीस का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 36 का एवरेज स्कोर है। लेकिन रिसेंट में दोस्तों वुमेन्स बिग बैश लीग के कुछ मैचेस इस खिलाड़ी ने खेले हैं, इतना खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है और रिसेंट में भी 20 प्लस का स्कोर ही यहां पर देखने को मिला है। आज के मैच में कुछ बड़ा स्कोर इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिल सकता है। यूनिक ग्रैंड लीग टीम में कैप्टनसी में ट्राई करके चल सकते हो।
उसके बाद ताजमीन ब्रिट जिसका सिलेक्शन 18 परसेंट, रिसेंट में फ्लॉप है, पहले टी ट्वेंटी मैच में 15 रन, फिर 40 रन, 14 रन, 55 रन, 17 रन, 15 रन, फिर दोस्तों 42 और 43 रन की दो इनिंग है। सैंतीस का average score head to head में है, 36 रन दोस्तों इस खिलाड़ी ने ग्राउंड पे बनाए हुए हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 30 का एवरेज स्कोर है। कहीं ना कहीं दोस्तों दोनों खिलाड़ियों का जो हेड टू हेड में परफॉर्मेंस है वो लगभग ठीक ठाक यहां से देखने को मिला है। उसके साथ नंबर तीन की खिलाड़ी जिसका सिलेक्शन 18 परसेंट है, रिसेंट में 22 रन, फिर अट्ठावन रन, फिर फ्लॉप है। उसके बाद दोस्तों 20 रन हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला था जिसमें फ्लॉप देखने को मिली। ग्राउंड पे दोस्तों ओनली पांच रन है, चौदह का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। तो यहां से दोस्तों नंबर तीन की खिलाड़ी है और अभी तक रिसेंट में एक ही मुकाबला खेला था, कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला। तो ये खिलाड़ी दोस्तों आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी में देखने को मिल सकती है, लेकिन दोस्तों अभी के लिए मैं ड्रॉप करने वाला हूं। उसके बाद अनेरी डाक्सन जिसका सिलेक्शन सैंतालीस परसेंट, रिसेंट में चौबीस रन जीरो विकेट, छब्बीस रन नाबाद, सत्ताईस run zero wicket, head to head में ओनली छियालीस रन है। ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तेरह का एवरेज स्कोर प्लस में सात विकेट है। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करती हुई नजर आएगी, ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहां से नंबर पांच पे ट्रायोन जिसका सिलेक्शन आपको 69 परसेंट देखने को मिलेगा और रिसेंट वाले मैच में 30 रन प्लस में जीरो विकेट, 24 रन प्लस में जीरो विकेट, उसके बाद कंटिन्यू दो मुकाबले फ्लॉप है, 14 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का हेड टू हेड में है, प्लस में 9 विकेट भी निकाल रखी है। ग्राउंड पे ओनली दो रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 20 का एवरेज स्कोर प्लस में दोस्तों 35 विकेट इसके पास है। ये खिलाड़ी भी दोस्तों आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करती हुई नजर आएगी, ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहां से नंबर छह पे जिसका सिलेक्शन 11 परसेंट है, रिसेंट के मैच में फ्लॉप है। उसके बाद 16 रन एक विकेट, एक रन एक विकेट फ्लॉप है, 48 रन एक विकेट, हेड टू हेड में 16 रन प्लस में एक विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 10 का एवरेज स्कोर प्लस में दोस्तों 18 विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का भी परफॉर्मेंस है। लेकिन दोस्तों साउथ अफ्रीका वुमेन्स की तरफ से लगभग बैटिंग ऑर्डर कंटिन्यू फ्लॉप ही देखने को मिला है। उसके बाद यहां से दोस्तों नादिन क्लार्क जिसका सिलेक्शन आपको चौरानवे परसेंट देखने को मिलेगा, रिसेंट के दोनों मैचों में परफॉर्मेंस है, एक ही मुकाबले में फ्लॉप है, हेड टू हेड में चार विकेट, पहले टी ट्वेंटी मैच में उनतीस रन नाबाद दो विकेट, उसके बाद बत्तीस रन नाबाद प्लस में दो विकेट। एक मुकाबला वेन्यू पे तीन विकेटों के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया था दो हज़ार उन्नीस में श्रीलंका के साथ जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दोस्तों उनचास विकेट इसके पास है और अट्ठाईस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। तो ये खिलाड़ी दोस्तों टीम की यूनिक कैप्टनसी में देखने को मिल सकती है। सिलेक्शन आपको काफी हाई देखने को मिलेगा। सीवीसी में भी लगभग एवरेज इस खिलाड़ी का सिलेक्शन है। उसके बाद Sinalo Jafta wicket keeper option 0.6% selection, 17 run नाबाद, रिसेंट में हेड टू हेड में 8 रन, ग्राउंड पे पहला मैच 15 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का दोस्तों टोटल यहां से टी ट्वेंटी बैटिंग से है। उसके बाद यहां से मारी जिसका सिलेक्शन तिरसठ परसेंट है, रिसेंट में फ्लॉप है, उसके बाद तीन विकेट, फिर फ्लॉप है, चौवालीस रन तीन विकेट, छब्बीस रन दो विकेट, हेड टू हेड में दोस्तों तीन विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच पांच विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। उसके बाद मलाबा जिसका सिलेक्शन 24 परसेंट है, रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में flop, पांच wicket head to head में, ग्राउंड पे पहला मैच उनचास विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो मारी को दोस्तों आप ट्राई करके चल सकते हो। रिसेंट में दो मुकाबले खेले हैं, एक मैच में तीन विकेट, सेकंड मैच में ये खिलाड़ी फ्लॉप है। उसके बाद हलूबी जिसका सिलेक्शन दोस्तों इकतालीस परसेंट है, रिसेंट में दो विकेट, फिर यहां से कंटिन्यू फ्लॉप है, फिर दो दो विकेट, फिर दोस्तों तीन विकेट, हेड टू हेड में दोस्तों एक मुकाबला दो विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया था, ग्राउंड पे पहला मैच चार विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो ये दोस्तों फाइनली आपको साउथ अफ्रीका वुमेन के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों यहां से जो हमारी सेकंड टीम देखने को मिलेगी, इस टीम से दोस्तों हम कौन कौन सी खिलाड़ी को ट्राई करके चलें, कौन सी खिलाड़ी हमारी टीम में यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन देखने को मिल सकती है, क्योंकि सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन दोस्तों आपको इंग्लैंड वुमेन्स की तरफ से देखने को मिलेगा और इसी टीम में दोस्तों आपको कैप्टन वाइस कैप्टनसी का हाई सिलेक्शन भी देखने को मिलेगा। ओपनिंग बैट्समैन आपको बाउचर, उसके साथ वाट, फिर दोस्तों सोफी सोफिया डंकली, फिर दोस्तों स्काइवर ब्रंट है, हैदर, उसके साथ Amy Jones wicket keeper option, फिर दोस्तों फ्रेया, सोफी इलेक्स्टोन, फिर दोस्तों आपको चार्ली, फिर यहां से ग्लेन देखने को मिल जाएगी, फिर यहां से फिलर है। ये आपको final playing eleven England women's की तरफ से देखने को मिलेगी। बाकी दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में जो बॉलिंग करवाने वाली है, स्टार्टिंग का पहला ओवर दोस्तों स्काइवर ब्रंट लेकर आएगी नंबर एक और नंबर तीन का, और यहां से फीलर दोस्तों नंबर दो और नंबर पांच का ओवर, और चार्ली दोस्तों नंबर फोर और नंबर सिक्स का ओवर लेके आने वाली है। डेथ में दोस्तों यहां से आपको स्काइवर ब्रंट सोलहवां और उन्नीसवां ओवर करवाते हुए नजर आएगी, सत्रहवां और बीसवां सोफी करवाएगी, और यहां से सारा ग्लैन दोस्तों नंबर अट्ठारह का ओवर करवाने वाली है। यानी कि ये टोटल तीन बॉलर हैं जो कि डेथ में बॉलिंग करवाएगी, ऊपर की चार बॉलर हैं जो कि यहां से स्टार्टिंग के ओवर करवाने वाली है। इसी के साथ इनके फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से बात कर लेते हैं, कौन सी खिलाड़ी दोस्तों आज के मुकाबले में बैटिंग से काफी अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई नजर आएगी। ओपनिंग बैट्समैन यहां से दोस्तों बाउचर, जिसका सिलेक्शन आपको बीस परसेंट देखने को मिलेगा, रिसेंट में फ्लॉप है, बीस रन, चौदह रन, बासठ रन नाबाद, हेड टू हेड में दोस्तों फ्लॉप ही होती है। ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पच्चीस का एवरेज स्कोर है। उसके बाद दोस्तों दानी वाट, जिसका सिलेक्शन नब्बे परसेंट, रिसेंट में अठहत्तर रन, फिर कंटिन्यू फ्लॉप है, फिर तीस रन, फिर फ्लॉप है, फिर बासठ रन, तेईस का average score head to head में, ग्राउंड पे पहला मैच, बाईस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है। उसके बाद नंबर तीन पे सोफिया डंकली जो कि रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप है, सिलेक्शन 0.6 परसेंट, रिसेंट के कंटिन्यू चारों मैचों में दोस्तों 10 प्लस भी रन इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिले। 21 का average score head to head में, ग्राउंड पे पहला मैच 23 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। उसके बाद स्काइवर ब्रंट जिसका सिलेक्शन अट्ठानवे परसेंट, रिसेंट में सड़सठ रन एक विकेट, उनसठ रन जीरो विकेट, सत्तावन रन एक विकेट, उसके बाद फिर से एक विकेट, 25 का average score head to head में आठ विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच 28 का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में प्लस में बयासी विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। ये खिलाड़ी दोस्तों सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन में आपको कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में देखने को मिल जाएगी। उसके बाद हैदर जिसका सिलेक्शन आपको 33 परसेंट देखने को मिलेगा, रिसेंट में 26 रन फ्लोप है, 28 रन फ्लोप है, 50 रन, उनसठ रन नाबाद, उसके बाद 28 रन। सिलेक्शन दोस्तों आपको लगभग 33 परसेंट का है। नंबर पांच की बैटिंग ऑर्डर है, 35 का average score head to head में दो विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 27 का एवरेज स्कोर प्लस में 16 विकेट। उसके बाद एमी जोन्स जिसका सिलेक्शन पिचासी परसेंट, रिसेंट में 15 रन नाबाद, 31 रन फ्लोप है, 19 रन, 16 रन फ्लोप है, 10 रन, 26 का average score head to head में, ग्राउंड पे पहला मैच 21 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। विकेट कीपर ऑप्शन है, लेके चलना है क्योंकि यही खिलाड़ी दोस्तों आपको एक सेफ ऑप्शन देखने को मिलेगी। जफ्ता दोस्तों नंबर यहां से आठ पे बैटिंग करवाती हुई नजर आएगी। उसके बाद फ्रेया कैंप जिसका सिलेक्शन 11 परसेंट है, रिसेंट में फ्लोप पांच रन नाबाद एक विकेट, फ्लोप है 19 रन, तीन रन एक विकेट, चार विकेट हेड टू हेड में प्लस में पांच रन इसके पास है। ग्राउंड पे पहला मैच है, 18 का एवरेज स्कोर बैटिंग से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में प्लस में 17 विकेटों के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद दोस्तों यहां से सोफी इलेक्स्टोन जिसका सिलेक्शन 79 परसेंट, रिसेंट में फ्लोप एक विकेट, 24 रन नाबाद दो विकेट, उसके बाद कंटिन्यू इस खिलाड़ी ने काफी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, 17 विकेट हेड टू हेड में, ग्राउंड पे पहला मैच 132 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। यूनिक कैप्टनसी में दोस्तों ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद चार्ली जिसका सिलेक्शन इक्यासी परसेंट, रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में एक और दो विकेट के साथ परफॉर्मेंस, आठ विकेट या सॉरी चार विकेट इसके पास है हेड टू हेड में, ग्राउंड पे पहला मैच 43 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, एक ही मुकाबले में फ्लॉप है, बाकी कंटिन्यू परफॉर्मेंस है। उसके बाद सारा ग्लैन जिसका सिलेक्शन 89 परसेंट, रिसेंट वाले मैच में चार विकेट, उसके बाद एक एक विकेट, फिर फ्लॉप है, फिर दोस्तों कंटिन्यू एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया, 89 विकेट दोस्तों इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में और 11 विकेट इसके पास है हेड टू हेड में। नौ ही मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने खेले हैं और वेन्यू पे दोस्तों पहला मैच है। तो इंग्लैंड के जो बॉलर्स हैं इनको दोस्तों आप कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में जरूर ट्राई करके चलना।
उसके बाद फिलर जिसका सिलेक्शन 0.9% रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप है। उसके बाद एक विकेट हेड टू हेड में फ्लॉप, ग्राउंड पे पहला मैच चार विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो ये दोस्तों फाइनली आपको इंग्लैंड वुमेन्स के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें यहां से मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में, तो कॉम्बिनेशन दोस्तों आपको थोड़ा सा यूनिक देखने को मिल जाएगा, जिसमें कैप्टनसी में मैंने स्काइवर ब्रंट को ट्राई किया है। वॉइस कैप्टनसी में दोस्तों यहां से सारा ग्लैन देखने को मिल जाएगी, मलाबा और एक टीम में हलो भी है। बाकी दोस्तों यहां से आपको तीनों की तीनों बॉलर इंग्लैंड वुमेन्स की तरफ से देखने को मिलेगी। अनेरी, डाक्सन, ट्रायोन, उसके साथ क्लर्क, वॉइस कैप्टनसी, स्काइवर ब्रंट दोनों टीमों में कैप्टनसी में ट्राई किया है। लगभग दोस्तों तीनों खिलाड़ी यहां पर आपको सेम ही देखने को मिलेगी, एक बैटिंग ऑर्डर, सॉरी दो बैटिंग ऑर्डर, एक विकेट कीपर। ऑलराउंडर ऑप्शन की बात करें तो ऑलराउंडर में मैंने ओनली एक ही खिलाड़ी को चेंज किया है बैटिंग सेक्शन में। यहां से दोस्तों आपको कॉम्बिनेशन सीवीसी के अकॉर्डिंग बैटिंग सेक्शन में ट्राई करके चल सकते हो। बॉलर्स में दोस्तों एक टीम में हलोबी और एक टीम में मलाबा है। ये आज की दो फाइनल फैंटेसी टीमों का कॉम्बिनेशन है। बाकी दोस्तों ये दोनों खिलाड़ी आप सीवीसी में ट्राई करके चल सकते हो। यूनिक वॉइस कैप्टनसी में कैप्टनसी दोस्तों मेरी फिक्स ही रहने वाली है। तो ये आज की दो फाइनल फैंटेसी टीमों का कॉम्बिनेशन रहेगा। बाकी अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।